आपको दिया हुआ है CS3, CO, CL, C2H5, O, और पिरिटीन के साथ आपकी reaction हो गई है, इसमें, पिरिटीन reaction कर गगा है CS3, C2O, C2H5, और आपको दिया हुआ SCL, the function of pyridine in the above reaction, तो यह जो पिरिटीन का function है, actually में पिरिटीन हमने use क्यों किया है, पिरिटीन हमने use इसलिए किया है, क्य होगी यह क्या करता है, SCL को absorb कर लेता है, यह liberate होगी यहाँ पर, तो यह liberate होगी, तो इसको क्या करेगा, absorb कर लेगा, absorb by pyridine, absorb by pyridine, ठीक है?